एक व्राइटर ने अपने बच्चों का खयाल रखने के लिए नैनी को हायर किया पर इनैनी हजबन और वाइफ के बीच में एक दरार बन जाती है हेलो फ्रेंड्स आज मैं आपको डेडली इनलुजन्स ये 2021 की एक थ्रिलर मिस्ट्री हॉलिवर्ड मूवी एक्स्पेंड करने वालो इस मूवी में अलग-अलग ट्विस्ट अंटर्स आते हैं तो इसे अन तक जरूर देखेगा और बिना किसी दरी के एक्स्पेंशन स्टार्ट करते हैं मूवी स्टार्ट होती है और हम अमारे मेन गारेटर मैरी को देख सकते है मैरे एक बहुत ही फेमेस व्राइटर थी और बहुत साल हो चुके है उसने कुछ भी व्राइट नहीं किया था वो अपनी फैमिली को टाइम देना चाहती थी इसमें उसका हस्बन एक बेटा और एक बेटी है उसे लगता है कि जब वो व्राइट करती है तो वो अलग परसन बन जाती है जो फिर से नहीं बनना चाहती तो इसी वज़े से व्राइटिंग से डर रही थी पर एक दिन उसके पुब्लिशिंग हाउस से कुछ लोग उसे मिलने के लिए आए कुछ अलग बहाना बना अगर उन्होंने ये मिटिंग फीस की थी पर मिटिंग में उसे कहते है तुम्हें हमारे लिए और एक बूक लिखनी है उन्होंने उसे इसकी ओफर दी पर मैरी इस ओफर को देखती भी नहीं वो इन पर गुसा होगे और वहाँ से चली जाती है जाते जाते पब्लिशिंग कंपनी के लिए काम करने वाली लेडियों से कह कर गए ये जो सारी चीजे है ये हमारी वज़े से तुमें मिली तुम शायद तुम्हारे स्ट्रगल्स भूल रही हो मैरी उस पर भी गुसा होगे पर इस बात को इग्नोर कर देती है रात में मैरी का हजबन टॉम घर पर आया उस ओफर को देखता है ये टू मिलियन डॉलर्स की थी इतने सारे पैसे मैरी ने पूरी बुक्स लिखकर भी नहीं कमाये थे इस बात से ओब बहुत ही जादा सप्राइस्ट हो गया वो मैरी से गयता है कि तुम्हें इसे सेरेसली कंसीडर करना चाहिए वो मैरी को कुछ डैरेक्ली बता नहीं पा रहा था पर रात में उससे ओबात करता है कहता है हमने जो पैसे स्यो करकर रखे थे उसमें से हाफ उसने वेस्ट कर दिये ये पैसे उनके रिटार्मेंट के लिए थे मैरी इस बात से डिस्टब हो जाती है पर अब उसे बुक लिखने ही पड़ेगी क्योंकि उसके पास दुसरा कोई आप्शन नहीं है अगली दिन मैरी अपने फ्रेंड इलीन के साथ स्पा में गई हुई थी उसे सारी प्रॉलम बता रही थी मैरी अपने बच्चों के लिए वरी करती है कि अगर वो बुक लिखेगी तो अलग पसंद बन जाती है अपने बच्चों का अच्छे से खैल नहीं रख पाईगी इलीन ने कहा कि उनका खैल रखने के लिए तुम्हें एक लड़की हायर कर सकती हो मैरी को बात पहले सही नहीं लगती पर फिर भी उसे वो ट्राइ करती है अलग-अलग लड़कियों का उसने इंटरव्यू लिया फिर लास्ट में ग्रेस आई मैरी कॉफी बनाने के लिए गई तभी ग्रेस कुछ पढ़ रही थी मैरी को बात बहुत अच्छी लगती है उसे लगता है कि अगर उसके बच्चे ग्रेस को बुक्स पढ़ता हो देखे तो वो भी बुक्स पढ़ सकते है इन्होंने फिर बुक्स को लेकर डिसकेशन किया और मैरी को ग्रेस बहुत अच्छी लगी थी थोड़ी दिर में यहाँ बच्चे भी आगे ग्रेस उनके साथ बहुत अच्छे से बात कर दिया ग्रेस ने घर में मैरी की बुक्स देखी और यह देखकर वो बहुत एक्साइड़ हो कि कि वो एक्च्छल राइटर के घर में है ग्रेस का सारा बहेवर देखकर मैरी उसे हायर कर ले दिया एक दिन बच्चे स्विंग पूल में खेलने की जित कर रहे थे पर ग्रेस ने अपने कपड़े लाए नहीं थे मैरी ने फिर अपने यंग एज का स्विंग सूट उसे दे दिया मैरी की फ्रेंड इलेन भी या आई हुई थी उससे कहती है तुम ज़रा इसे सावदान रहना तुमारा हस्बर्ण और इसके बीच में कुछ भी हो सकता है मैरी ग्रेस को बहुत ही सीधी साधी समझती है वो कभी भी इमेजिन नहीं करती कि ऐसा कुछ भी हो सकता है राद में ग्रेस बच्चों को समाल रही थी तब ही टॉम और मैरी ये दोनों इंटिमेट हो जाते है बच्चों को समालते समालते इन दोनों की इतना टाइम मिलता नहीं था ये दोनों ग्रेस पर खुश थे नेक्स डे फिर मैरी ने अपना बुक लिकना स्टार्ट कर दिया था एक दिन मैरी के बेर पर जोट आ गए ग्रेस उसे हेल्प कर रही थी तो उसके इनर वेर को उसने नोटिस किया मैरी कहती है चलो हम तुम्हारे लिए शॉपिंग के लिए जलते है वो उसके साथ चेंजिंग रूम में थी ग्रेस की बॉड़ी देखकर मैरी को लगता है कि जब वो यंग थी उसकी बॉड़ी भी इसी तरीके से थी और वो अपनी यंग बॉड़ी को मिस करती है ग्रेस ने मैरी के हाद लिये और अपने आप पर रखे वो कहती है तुम फील कर पाओ इसलिए मैं नहीं किया वो उसके साथ फ्लेट कर रही थी इसके बाद मैरी की जो अपनी बॉड़ी को लेकर इंसेक्यूरीडी थी यही बात वो टॉम को उता दिया वो उसे पुछती है क्या तुमें लगता है बहुत ही कनफियूस थी उसे वो कैसे होने चाहिए यह समझ में आने रहा था यही बात सोचते सोचते उसने घर में ग्रेस को नोटिस किया उसी पर वो अपना कैरेक्टर बेस्ट कर देती है एक दिन उसके पुब्लिशिंग हाउस से कुछ लोग उसे मिलने के लिए उसके बुश के लिए वो आइड़ा उसे दे रहे थे तब में मैरी हमेशा ग्रेस के बारे में सोच रही थी अगली दिन मैरी अपने फ्रेंड इलीन के साथ बात कर दिया कहती है ग्रेस को में पहले बहुत ही खुश थे तो उसे फूल टाइम आप रग लेते हैं एक राद ये दोनों एक पार्टी पर गए इलीन का हजबन मैरी से कहता है तुम्हारी फोर्थ बुक बहुत ही अच्छी थी तुम्हें उस तरीके से फिर से व्राइट करना चाहिए मैरी कहती है जब मैंने उस बुक को भी फूश करकरने के काथा है उसे बहुत आच्छा लंगा तो स्यृइंग बूल में कुद गई उसने ग्रेस को वे अबने पास आने के लिए चाहा ये दोनों एंच्छाइ कर रहे थे बहार आने के बाद बहुत फिल नहीं किया था आपके साथ मुझे बहुत अच्छा लग गया, मैरी पहले जब यह राइट करती थी, तो क्या रियल, क्या नहीं, इसके बारे में डिस्टिंग्विश नहीं कर वाथ है, तुसे पता नहीं क्यों ग्रेस के साथ इंटिमेट हुई भी या नहीं, नेक्स डेए सब मैरी के बच्चों का प्ले देखने के लिए गये, या अ भी ग्रेस को अपने दिमाग से निकालनी पा रही थी एक दिन वो बात लेते हुए इमेजन करती है कि ग्रेस उसके पास आई उसे प्लीज कर रही है मैरी का बुक का काम और भी जादा बढ़ चुका था उसे बच्चे डिस्टरब ना करें इसलिए टॉम बच्चों और ग्रेस रिजाने की कोशिश कर रही थी और यह भी वक कर रहा था उसे कहता है कि आज तुम बहुत ही अलग लग रही हो एक ग्रोन उमन की तरह फाइनली मैरी ने अपने बुक कंप्लेट कर ली थी इसे सेलिबरेट करने के लिए वो ग्रेस को अपने साथ एक लेक पर लेकर जाती है यहाँ पर वो ड्रिंग वेकरा करकर सेलिबरेट करते हैं ग्रेस मैरी को किस करने लगी मैरी ने उसे रोक लिया वो गहती है यह सब करना बहुत गलत है मैं जब तुमें देखती हूँ तो अपने आपको पाती हूँ तुम बहुत परफेक्ट हो पर हम यह सब नहीं कर सकते है जब वो घर जाने के लिए फिर्जा अपने बाइसिकल के पास आए तो किसी ने टायर को पंचर कर दिया था रात में लेट घर बर बोच्छते तो एलेन और टॉम बात कर रहे थे मैरी ने उसे पूछा कि तुम यहां क्यों हो एलेन कहती है कि मुझे लगता है कि मेरी बेस्ट फ्रेंड हो तो मैरी साथ मैं ऐसा कभी भी नहीं कर सकती है इसके बाद वो यहां से चली के डिनर का प्रिपेरेशन करते हैं वक्त ग्रेस और मैरी एक साथ है तो इसमें ग्रेस मैरी को प्लीज करने लगती है टॉम यहां पहुचा पर वो कुछ भी देख नहीं पाता मैरी को जड़ा नीन आ रही थी तो जल्दी सोच आती है बीच राद में उसे अचानक से कुछ आवाज आ रहे थी वो देखने के लिए कि तो ग्रेस और टॉम इंटिमेट हो रहे थी ग्रेस से नोटिस करती है पर टॉम को कहती है उसने स्लीपिंग पील्स ली हुई है वो जब उठेगी तो उसे कुछ भी याद नहीं रहेगा उठने पर मैरी को सब कुछ याद था वो देखती है कि ग्रेस उसकी फैमिली के साथ डिनर कर रही थी इस बात पर वो बहुत ज़्यादा गुसा हो गई उसने ग्रेस को बहार निकाल दिया राद में वो टॉम से फाइट कर दिया कहती है मैंने इस फैमिली के लिए सब कुछ साइक्रिफाइस कर दिया मैरे करियर को भी छोड दिया पर मुझे इसके बदले में क्या विला तुम मुझे पर चीट कर रहे हो टॉम कहता है कि ऐसा कुछ भी नहीं हुआ था यह सिर्फ तुमारा एक सपना था अबली दिन मैरे ने ग्रेस को जिस एजनसी से अपॉइंट किया था वहाँ पर कॉल लगाया वासे उसे पता चलता है कि उनके एजनसी में ग्रेस नाम की कोई भी लड़की काम नहीं करती मैरी बहुत ज़्यादा सस्पिशेस हो गई अब ग्रेस के बारे में और भी इन्फॉर्मेशन निकलने के लिए निकल पढ़ दिये ग्रेस जो बुक पढ़ रही थी उसी बुक की इन्कॉर्य उसने लाबरी में की इस बुक को किसी और ने पढ़ने के लिए नहीं लिया था पर मैरी को अब ग्रेस का रियल नेम पदा चल गया और वो कंफर्म हो चुके थी इक ग्रेस में कुछ ना कुछ तो गलत है इसे के बारे में बात करने के लिए वो इलीन के पास गई पर डारी इलीन का मर्डर हुआ हम देख सकते हैं मैरी ने पुलिस को कॉल किया पर पुलिस का प्राइम सस्पेक्ट है मैरी ही बन जाती है क्योंकि जिस नाइफ से इलीन का मर्डर किया था उस knife पर Mary के fingerprints थे CCTV कैमेरे में Mary की तरह dress up की हुई एक लड़की वहाँ पर गई हुई थी Mary कह थी कि इस कैमेरे में कोई भी हो सकता है उसे बजाने के लिए Tom वहाँ पर lawyer के साथ पहुँझ गया Mary को अब लग रहा था कि ये सारी चीज़े Grace नहीं की क्योंकि कल राथ ही इलीन ने उस पर शक किया था Mary के पास Grace का real address था डारेकली उसके घर पर पहुँझ गई घर पर वो Grace के foster mom से मिलती है उसने उससे का कि वो जब छोटी थी तब उसके parents ने उसे बहुत abuse किया था इसके लिए वो जेल में भी गए थे Mary यहाँ पर notice करती है कि यह lady अलग-अलग आवाज में बात कर रही थी यानि कि उसे split personality disorder था यह देखकर Mary जल्दी से वहाँ से निकल जाती है उसने घर पर Tom को call लगा कि Grace को घर में आने मत दो वो बहुत ही dangerous है पर Grace already घर में थी Tom जब shower में था तो Mary की तरह कपड़े बहन कर Grace उसके पास आती है इसका मतलब है इलिन का murder उसने ही किया था और वो Tom के साथ intimate होना चाहती थी पर Tom उसे कहता है कि मैं अब कोई भी games नहीं खिलना चाहता उसका उसके साथ होना एक गल्ती थी Grace ने उसे seduce किया था ये बात सुनकर Grace बहुत जादा घुसा होगी वो Tom पर चाकू से बहुत सारे वार कर देती है वो उसे मार ही देती तब तक Mary वहाँ पर पहुच गई Grace जल्दी से कपड़े बदल कर Mary के सामने आई Mary ने टॉम के बारे में पूचा तो कहती है कि Tom shower ले रहा है तुम वहाँ पर मच जाओ Mary को suspicious लगा और वो वहाँ पर पहुची तो Tom ब्लीड कर रहा था Grace फिर से अपने हाद में चाकू ले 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 थी है पर वो अपने आपको कंट्रोल कर रही थी वो भी अलग-अलग दो आवाज में बात करती है Grace की भी दो personality थी अपने आपको protect करने के लिए एक dangerous सी personality उसने develop की थी उसके एक personality उसे बोल रही थी कि इन दोनों को मार डाले पर actual Grace उसे रोक रही थी Grace अपने आपको फिर से उस sweet लड़की में convert करना चाहती थी पर उसकी दुसनी personality उसे करने नहीं देती उसने Mary पर हमला कर दिया Grace की second personality बोली यह तो Mary से प्यार करने लगी इसलिए मुझे मारना चाहती थी यह evil personality पूरी तरीके से control ले ले थी वो Mary को मारने वाली थी पर Mary ने उसके सर पर हमला करकर उसे बेहोश कर दिया अब इसके बाद मुवी में डारेक्ली एक साल बीच चुका है Mary ने अपने बुक कम्पलीट कर ली है वो अपने फैमिली के साथ बहुत ही खुश हम देख सकते है मुवी के end scene में वो Grace से मिलने के लिए गई Mary ने उसो हस्पिटल में admit कर दिया है उसे ठीक होने में help कर रही है Grace की जो actual personality थी ये बहुत अच्छी थी और इसी को save करने के लिए Mary उसे help कर रही है ये दोनों अब बहुत ही अच्छी friends है इसे के साथ ये movie end हो जाती है Grace बच्पन में abuse होई थी तो इसी वज़े से हमेशा से family को पाना चाती थी वो जब Mary की family से मिली तो ये खुद के लिए steal करना जाती थी फिर उसकी अलग personality उस पर hub होने लग गए उसी personality की वश में आकर उसने ये सारी चीज़ी की थी तो इसी के साथ आज का वीडियो हम खतम करते अगर आपको इस प्लेशन चलागा तो प्लीज इसे like और comment जरूर कर दीजेगा मैं बहुत सारी movies लेकर आता रहता हूँ तो प्लीज इस channel को subscribe कर दीजे bell notification icon दाने मत भूलेगा हम फिर से मिलेंगे और एक ने movie के साथ तब तक लिए thank you और आप अपने आपका ख्याल रखिया